गरुड़ पुराण के अनुसार कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ सदैव कठोर व्यवहार करना चाहिए। यदि इनके साथ आप नरमी से बात करेंगे तो ये आपकी बात कभी भी नहीं मानेंगे। इसी बारे में आज के इस वीडियो में जानते हैं। स्वागत है आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA में। पहले व्यक्ति कौन है? दुर्जन यानी बुरे स्वभाव वाले। दुर्जन व्यक्ति के साथ यदि आप नम्रतापूर्वक व्यवहार करेंगे तो इसके बदले में वह आपसे ऐसा व्यवहार नहीं करेगा, उल्टा वह आपके नम्र स्वभाव का फायदा उठाने की कोशिश ही करेगा। इसीलिए यदि आपको किसी दुर्जन व्यक्ति से काम निकलवाना हो तो उसके साथ कठोरता से ही बात करनी चाहिए, तभी वह आपके साथ नम्रतापूर्वक व्यवहार करेगा। दूसरा, शिल्पकार यानी कि कारीगर या मजदूर। गरुड़ पुराण में शिल्पकार से भी कठोर व्यवहार करने के लिए कहा गया है, जिससे अभिप्राय उन लोगों से है जो अपना काम ठीक तरीके से नहीं करते हैं। ऐसा नहीं है सभी के साथ, और आलस्य करते हुए काम को टालते रहते हैं ऐसे लोगों के साथ। ऐसे लोगों के साथ यदि आप नम्रतापूर्वक बात करेंगे तो ये ठीक से अपना काम नहीं करेंगे, बल्कि हंस करके प्रलोभन दे करके वो ठीक वैसा ही आलस्य दिखाते रहेंगे। इसीलिए ऐसे लोगों से अगर आपको काम कराना है तो आपको कठोर व्यवहार करना बहुत आवश्यक हो जाता है, नहीं तो ऐसे लोगों से आप काम नहीं कराएं क्योंकि ये सही से काम नहीं करेंगे। बात करते हैं दास यानी कि नौकर से। जी हाँ, यदि आप नौकर से नम्रतापूर्वक व्यवहार करेंगे तो वह आपको किसी आज्ञा का पालन करके नहीं देगा और आपके साथ मित्र के समान आचरण करने लगेगा। अब इसमें बहुत से लोग कह सकते हैं कि मित्रवत व्यवहार करना चाहिए। बिल्कुल, अगर वो अच्छा है और अपनी लिमिट समझ करके सही से काम करता है, बिल्कुल प्यार देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर बात की जा रही है उदंड के संबंध में। अगर वो उदंड है तब अगर आपसे मित्रवत व्यवहार करने लगे तो क्या होगा, एक समय के बाद ऐसी स्थिति आ जाएगी जब आपको अपमान का सामना करना पड़ सकता है। आपके कुछ लोग होंगे जहां पर आपको पसंद नहीं होगा, कुछ बोले वो वहां भी बोल देगा, उसको समझ नहीं होगी। तो, तो इस स्थिति से बचने के लिए आपको अपने जो, अ, नीचे या अपने आसपास काम करने वाले लोग हैं उनके लिमिट्स को समझ करके उतना ही उनको वैल्यू देना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसीलिए यदि आपको दास यानी कि नौकर से काम करवाना है तो उसके साथ आपको अनुशासन में रहना ही होगा, तो ही सही से काम कर सकते हैं। इसके अलावा ढोलक और अन्य वाद्य यंत्र। ढोलक ऐसा वाद्य यंत्र है जिसे यदि आप धीरे-धीरे प्रेम पूर्वक बजाने का प्रयास करेंगे तो उसकी आवाज़ वैसी नहीं आएगी जैसी आप चाहते हैं, यानी कि वह ठीक से काम नहीं करेगी। यदि आप चाहते हैं कि ढोलक की आवाज़ जोर से आए तो आपको उसे अपने दोनों हाथों से जोर-जोर से पीटना होगा, तभी ढोलक से वैसी आवाज़ आएगी जैसी आप चाहते हैं। इसीलिए कहा गया है कि ढोलक के साथ भी कठोर अनुशासन यानी कि जोर-जोर से पीटना, रखना, ताड़ना जरूरी हो जाता है। अन्य वाद्य यंत्रों के साथ भी ये करना होता है। इसके अलावा दुष्ट स्त्री। जी हाँ, हिंदू धर्म में स्त्रियों को बहुत ही सम्माननीय माना गया है, माता का रूप दिया गया है। उनके साथ दुर्व्यवहार करने के बारे में सोचना भी गलत है। लेकिन यदि किसी स्त्री का स्वभाव दुष्ट है तो उसके साथ नम्रतापूर्ण व्यवहार करना मूर्खता होती है, क्योंकि वह अपने स्वभाव के अनुसार आपको दुख ही पहुंचाएगी। इसीलिए कहा गया है कि दुष्ट स्त्री के साथ सदैव कठोर अनुशासन का व्यवहार रखना चाहिए, नहीं तो हमेशा वो परेशान करके रखेगी। यह आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।